राजनीति पूरी तरह से महत्वाकांक्षाओं का खेल है। नेता लोग सत्ता में आने के लिए हर तरीका आजमाते हैं। सत्ता पाने के लिए नेताओं द्वारा साम दाम दंड भेद की नीति को आत्मसात करने में कतई गुरेज नहीं किया जाता। सत्ता में आने से पहले नेता कई तरह के मन लुभावने वायदे करते हैं। सत्ता में आने के बाद इनमें से कुछ वायदों को अमली जामा पहना पाते हैं तो कुछ नए चुनावी वायदे ही बनकर रह जाते हैं। जो वायदे पूरे कर पाते हैं तो उनके लिए वे क्रेडिट लेते हैं और तो जो नहीं पूरे कर पाते उसको लेकर विपक्ष के लोग उनको घेरने का कोई मौका नहीं चूकते। कुछ इसी तरह से राजनीति चलती है और सब नेताओं की कोशिश रहती है कि अगली दफा बहुमत के लिए जरूरी जीत कर सत्ता में आया जाए। इस बार भी सभी दलों की कोशिश रहेगी कि हरियाणा में सत्ता पाने के लिए जरूरी छियालीस सीटों का आंकड़ा अपने दम पर प्राप्त किया जाए, जो कि फिलहाल सभी दलों के लिए आसान काम नहीं है। सभी पार्टियां दिन रात इस बात को सुनिश्चित करने में लगी हैं कि वह सत्ता में वापसी कर पाए। भाजपा को दूसरी बात सरकार बनाने के लिए हरियाणा नवागंतुक जजपा की दस सीटों की बैसाखी की जरूरत पड़ी। चुनाव से पहले जजपा की घोषणाओं में इक्यावन सौ रुपए बुढ़ापा पेंशन करने का बड़ा वायदा शामिल था। फिलहाल तक जिस हिसाब से सरकार ने पेंशन बढ़ाने का पैटर्न रखा है, उससे साफ है कि आने वाले वो चुनाव पर अधिकतम बुढ़ापा पेंशन इकतीस सौ हो जाएगी। इसको लेकर जब बीते दिन डिप्टी सी एम दुष्यंत चौटाला से पूछा गया कि वे इक्यावन सौ रुपए करने का चुनावी वायदा पूरा कर पाएंगे, तो उन्होंने कहा कि अगर मेरे पास पचास सीट होती यानी कि पूर्ण बहुमत होता तो मैं भी पांच हजार पेंशन कर देता। ऐसे में उन्होंने भी इशारों इशारों में साफ कर दिया कि पांच हजार पेंशन का वायदा पूरा नहीं हो पाएगा। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि अकेली उनकी पेंशन की घोषणा को ही बार बार चर्चा में क्यों लाया जाता है। उन्होंने इसके अलावा अन्य कई घोषणाएं भी पूरी की है। गौरतलब है कि हरियाणा विधानसभा की नब्बे सीट है। भाजपा साल दो हज़ार उन्नीस में दो हज़ार चौबीस का करिश्मा नहीं दोहरा पाई, लेकिन पिछली बार भी भाजपा ने पिछली बार सबसे ज्यादा चालीस सीटें प्राप्त की थी। अब की बार भाजपा की कोशिश रहेगी कि अपने दम पर सरकार बनाए और जादुई छियालीस सीटों का आंकड़ा पार करे। वहीं दूसरी तरफ congress ने पिछली बार इकतीस सीट पाई थी, वह भी चाहेगी कि वह इकतीस का बहुमत आंकड़े को पार करे ताकि उसे किसी की जरूरत न पड़े। वहीं जजपा, जिसने पिछली दफा दस सीटें पाई थी, उसकी भी कोशिश है कि इन सीटों को बढ़ाया जाए ताकि राजनीतिक परिदृश्य में उसकी मजबूत मौजूदगी बनी रहे। पिछले उन्नीस साल सत्ता से कोसों दूर इनेलो के वर्कर्स प्रयास कर रहे हैं कि बेशक जादुई आंकड़ा न प्राप्त कर सके, लेकिन कम से कम किंग मेकर की भूमिका में अवश्य रहे। फिलहाल प्रदेश में जो राजनीतिक परिदृश्य है उससे इंगित है कि आने वाले विधानसभा चुनाव में मुख्य मुकाबला भाजपा और विपक्षी दल congress के बीच होगा। ये बात निरंतर चर्चा में है कि कौन सी पार्टी के साथ दूसरी पार्टी जाएगी। इसी बीच साढ़े तीन साल के बाद एक मामला और चर्चा में है। जजपा के राष्ट्रीय महासचिव और डिप्टी सी एम के अनुज दिग्विजय सिंह चौटाला के बयानों ने अतीत बन चुके एक मुद्दे को हवा दे दी है, जिसने राजनीतिक गलियारों में हर किसी को हैरान कर दिया है। उन्होंने कहा कि भाजपा के साथ गठबंधन से पहले congress के साथ गठबंधन को लेकर अपनी शर्त रखी थी, भूपेंद्र सिंह हुड्डा नहीं माने। अब बात हर कोई मंथन की मुद्रा में है कि आखिर जजपा दिग्गज को सत्ता में साढ़े तीन साल से ज्यादा समय बीतने और सत्ता का स्वाद चखने के बाद अनर्गल हो चुके इस मुद्दे को उठाने की क्या जरूरत आन पड़ी। वहीं इसको लेकर congress सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि करीब चार साल सत्ता का स्वाद चखने के बाद अब जजपा को congress में भूपेंद्र सिंह हुड्डा की याद क्यों आ रही है। सवाल ये भी उठ रहे हैं कि क्या जजपा आने वाले समय में आवश्यकता आने पड़ने पर congress के गैलबेमिया कर सकती है। हालांकि डिप्टी ने आठ अप्रैल को साफ कर दिया कि फिलहाल वो भाजपा के साथ गठजोड़ में है और अन्य किसी की तरफ नहीं देख रहे। वहीं दूसरी ओर इनेलो सुप्रीमो ओम प्रकाश चौटाला व उनके बेटे अभय सिंह चौटाला कई दफा साफ संकेत सार्वजनिक तौर पर दे चुके हैं कि उनको गठबंधन नाम की किसी चीज से कोई परहेज नहीं है, बशर्ते सामने वाली पार्टी से उनकी विचारधारा को समन्वय स्थापित होता हो। इसी कड़ी में ओम प्रकाश चौटाला ने एक बार फिर साफ किया कि वो गठबंधन कर सकते हैं और congress के साथ जाने को लेकर रुख जाहिर भी कर चुके हैं। फिलहाल congress खुलकर अपने पत्ते जग जाहिर नहीं कर रही है। वहीं मुख्य सत्ताधारी भाजपा की बात करें तो वो सभी दलों की हर ताजा मूवमेंट पर करीब करीबी निगाह बनाए हुए हैं। पिछले कुछ समय में भाजपा दिग्गजों ने अपने शारीरिक व मौखिक भाषा से संकेत दिया है कि वो निर्भरता कम करने से कतई परहेज नहीं करेगी और उसका कमजोर आंकलन मुगालत में रहने की कोई गलती ना करे। दिग्विजय चौटाला द्वारा हुड्डा द्वारा उस वक्त गठबंधन को नहीं किए जाने के पुराने मामले की चर्चा को भाजपा पर दबाव की रणनीति के रूप में भी देखा जा रहा है, लेकिन भाजपा फिलहाल ऐसे किसी दबाव में आने की स्थिति में कतई प्रतीत नहीं हो रही।